दोस्तों, pineapple या अनानास तो आप सभी ने खाया होगा, लेकिन इसकी मोटी स्किन की वजह से इसे खाने के लिए काटना काफी मुश्किल हो जाता है। इसलिए आपने देखा होगा कि मार्केट में pineapple के या तो प्री कट पीसेस बेचे जाते हैं या फिर pineapple juice के रूप में लोग इस फ्रूट का मजा लेते हैं। पर क्या कभी आपने सोचा है कि फैक्ट्री में कैसे इन मुश्किल से कटने वाले फ्रूट को जूस में बदला जाता होगा? अगर नहीं तो आज की वीडियो खास आपके लिए है। pineapple juice और उससे जुड़ी बाकी सभी फैक्ट्री प्रोसेस को जानने के लिए बने रहिए हमारे साथ वीडियो के अंत तक। वीडियो शुरू होने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन दबाना भी मत भूलिएगा। pineapple को सबसे पहले तो इन खेतों से निकालकर ट्रक्स में फैक्ट्री तक लाया जाता है। फैक्ट्री में इन ट्रक्स के अनलोड होने के बाद सबसे पहला काम होता है इन पाइनएप्पल्स को धोना, जिसके लिए एक कन्वेयर बेल्ट पर चलते हुए इनके ऊपर पानी डाला जाता है। इसके बाद दो वर्कर्स इन पाइनएप्पल्स को अलग-अलग रोज में अलाइन कर देते हैं और आगे भेज देते हैं। आगे जाकर दो और वर्कर इन पाइनएप्पल्स की जांच कर रहे होते हैं। जैसे ही उन्हें किसी भी pineapple पीस में कुछ गड़बड़ लगती है, वो उसे लाइन से अलग करके एक बिन में डाल देते हैं। इसके बाद ये कन्वेयर बेल्ट के ही थ्रू फैक्ट्री में बाकी वर्कर्स के पास पहुंचता है, जहां पर वर्कर्स इन पाइनएप्पल्स को इनके साइज के हिसाब से अलग-अलग बांट देते हैं और फिर इन्हें बॉक्सेस में डाल दिया जाता है, जहां लेबल लगाने के बाद इन पाइनएप्पल्स को आगे मार्केट में बिकने के लिए भेजा जाएगा। लेकिन जैसा कि हमने आपको बताया था कि लोग ज्यादातर इस तरह के pineapple पसंद नहीं करते, इसलिए इसका भी एक अगला सॉल्यूशन निकाला गया है। कुछ पाइनएप्पल्स को धोने और चेक करने के बाद एक दूसरी लाइन में भेज दिया जाता है, जहां पर सबसे पहले इन पाइनएप्पल्स के टॉप पर लगे पत्तों को हटाया जाता है। ये काम ज्यादातर वर्कर्स ही करते हैं और इसके बाद ये pineapple एक दूसरी मशीन में जाते हैं, जो सबसे पहले इनके बीचों बीच एक बड़ा सा होल कर देती है। इसी होल के सहारे फिर मशीन इन पाइनएप्पल्स को होल्ड करती है और फिर एक पीलिंग मशीन बाहर से इनकी सख्त स्किन निकाल कर अलग कर देती है। अब ये पाइनएप्पल्स लाइन में आगे वर्कर्स के पास जाते हैं, जो इन्हें फिर से चेक करते हैं और अगर मशीन से कोई गलती हो गई हो तो बची हुई स्किन को भी रिमूव कर देते हैं। इसके बाद ये पाइनएप्पल्स स्लाइसर मशीन में भेजे जाते हैं, जहां इन सिलेंड्रिकल पाइनएप्पल्स को अब छोटे-छोटे सर्कुलर पीसेस में काट दिया जाएगा। इन pineapple स्लाइसेस को फिर आगे भेजा जाता है और इनका सामना फिर एक कटर मशीन से होता है, जो इन स्लाइसेस को और भी छोटे पीसेस में काट देती है। इसके बाद इन्हें टिन या एल्यूमिनियम के बॉक्सेस में रखकर आगे पैकेजिंग के लिए भेज दिया जाता है।
जहां पर पैक होने के बाद पहले तो इन बॉक्सेस को पानी से डिसइंफेक्ट किया जाता है और फिर इन्हें लेबल लगाकर मार्केट में बिकने के लिए आगे भेज दिया जाता है। ये तो हो गई पाइनएप्पल्स को अलग-अलग तरह से पैक करने की प्रोसेस। अब देखते हैं कि कैसे फैक्ट्री में इन्हीं पाइनएप्पल्स से जूस बनाया जाता है। एक जूस फैक्ट्री में जब पाइनएप्पल्स आते हैं तो उन्हें धोने के बाद एक सॉर्टिंग प्रोसेस से गुजारा जाता है, जिसमें रोलर्स के ऊपर घूमते हुए पाइनएप्पल्स को वर्कर्स चेक करते हैं। जूस बनाने के लिए वही pineapple अच्छा है जो 80% तक पक गया हो। अगर pineapple इससे कम या ज्यादा पका हो तो उसे लाइन से बाहर कर दिया जाता है। इसके बाद इन पाइनएप्पल्स को पीलिंग मशीन में डालकर सबसे पहले तो दो हिस्सों में काटा जाता है और फिर इनके ऊपर की स्किन निकाल दी जाती है और फिर इन पाइनएप्पल्स पीसेस को एक्सट्रैक्टर मशीन में डालकर इनसे जूस एक्सट्रैक्ट कर लिया जाता है। जूस के अलावा जो pineapple पल्प होता है वो मशीन की दूसरी तरफ से निकल जाता है। इस pineapple पल्प को फिर से एक सेकंड एक्सट्रैक्शन प्रोसेस के लिए एक स्पाइरल जूस एक्सट्रैक्टर मशीन में भेजा जाता है, जहां फिर से इन पल्प से जूस निकालने की कोशिश की जाती है। कभी-कभी जूस निकालने के लिए मशीन में थोड़ा सा पानी भी ऐड करना पड़ता है। इस जूस के निकलने के बाद इसको फिल्टर कर लिया जाता है और ये जूस डीग्रेसिंग प्रोसेस के लिए आगे बढ़ जाता है। एक वैक्यूम डीग्रेसर मशीन में इस जूस को डाला जाता है ताकि जूस में ट्रैप्ड एयर को बाहर निकाला जा सके। अगर इस जूस में ऑक्सीजन के पार्टिकल्स रह जाएं तो वो जूस को ऑक्सीडाइज करके उसे सड़ा भी सकते हैं, इसलिए ये प्रोसेस काफी जरूरी है। यहाँ से निकलने के बाद ये जूस एक स्टेरिलाइजर मशीन में जाता है, जहाँ सभी तरह के बैक्टीरियाज को खत्म करने के लिए इसे तिरानवे से पिचानवे डिग्री सेल्सियस के तापमान पर 15 से 30 मिनट तक के लिए रखा जाता है। यहाँ से निकलने के बाद इस जूस को तुरंत ही एक हीट एक्सचेंजर में डालकर ठंडा कर लिया जाता है। इस जूस का टेम्परेचर 50 डिग्री तक करने का प्रयास यहाँ रहता है। जूस को इस तरह गर्म करने के बाद ठंडा करने की प्रोसेस को पेस्चराइजेशन भी कहते हैं। इससे जूस के बैक्टीरियाज मरने के साथ-साथ जूस की शेल्फ लाइफ में भी फर्क पड़ता है। यहाँ से कुछ जूस को बड़े-बड़े स्टोरेज टैंक्स में स्टोर कर लिया जाता है ताकि जब सीजन्स ना हो तब भी pineapple juice लोगों को मिल सके और बाकी का जूस पैकेजिंग के लिए आगे भेज दिया जाता है। इन स्टोरेज टैंक्स में रहने के कारण ज्यादातर जूस अपना टेस्ट खो देते हैं और फिर से pineapple जैसा टेस्ट देने के लिए इसमें एक्स्ट्रा फ्लेवर डाला जाता है। इसी फ्लेवर की वजह से आप नेचुरल pineapple juice और फैक्ट्री मेड pineapple juice पीते हैं तो आपको फर्क नजर आता है। स्टोरेज टैंक्स से ये जूस आगे पैकेजिंग के लिए जाता है, जहां पहले से ही स्टेरिलाइज्ड बॉटल और टेट्रा पैक्स इनके लिए तैयार रखे गए हैं। एक ऑटोमेटेड प्रोसेस के थ्रू इस जूस को इन कंटेनर्स में भर दिया जाता है और आखिर में ये दुनिया भर में डिस्ट्रीब्यूट होने के लिए फैक्ट्री से निकल पड़ते हैं। तो दोस्तों, आपने देखा कि कैसे पाइनएप्पल्स को सुपरमार्केट के लिए पैक किया जाता है। फिर हमने आपको इसकी कटिंग प्रोसेस दिखाई और आखिर में आपने ये भी देखा कि कैसे pineapple juice फैक्ट्री में बनाया जाता है। उम्मीद है इस वीडियो से आपने जरूर कुछ सीखा होगा।
आप अगली वीडियो किस बारे में देखना चाहते हैं, आप हमें कमेंट में बता सकते हैं। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलें।